वा दोनी कमाल कर दिया फाइनल से पहले ऐसी टीम बनाई हार्दिक के अपने मैदान पर आजाएगी तबाई दोनी ने वो खिलारी बुलाया जिसने उन्हें 2023 के फाइनल में पहुचाया वो आते ही मचाएगा तुफान बढ़ाएगा चेनरी की शान दोनी मानते हैं उसे चेनरी की सबसे बढ़ी ताकत मैदान पर आते ही बन जाता है विपक्षियों के लिया आफ़च हो गई तयारी हार्दिक की स्खिलारी से बचकर रहना इस बारी दोनी के वो पाँच हतियार जो फाइनल में लगाएंगे बेडा पार दोनी ने लगाया चाचा चोदरी वाला दिमाग हार्दिक की आलत हो जाएगी खराब जी हाँ फाइनल की लड़ाई अब कुछी घंटे बचे हैं दोनों टीमें अपनी अपनी तयारी में जुटी हैं लेकिन दोनी को कोई टेंशन नहीं है जो इस एतियासिक फाइनल मैच में इतियास लचने वाले हैं दोनी ने जिस खिलारी को बुलाया है उस खिलारी के तोड़ किसी के पास नहीं है उस खिलारी ने दोनी को 2023 के फाइनल में पहुचाने में बड़ा रोल निभाया है तो चलिए आपको उस खिलारी का नाम बताए उससे पहले उन 5 खिलाडियों के नाम जान लीजिए जिन से हार्दिक को बच कर रहना है नमबर 1 गायकवार IPL 2023 में रितुराज गायकवार ने कमाल की बल्ले बाजी की है गायकवार इस सीजन अभी तक 500 से ज़्यादा रन बना चुके हैं चार अर्शतक लगा चुके हैं और गुजराद के खिलाब इसी मैदान पर पहले मैच में 92 रनो की पारी भी खेल चुके हैं तो सबसे पहले हार्दिक को गायकवार जे बच कर रहना होगा नमबर 2 कौनवे कौनवे ने इस सीजन कमाल की बल्ले बाजी की है इस सीजन कौनवे हर तीसरे मैच में अर्शतक लगा देते हैं और ये तीसरा मैच है पिछले दो मैचों में कौनवे कोई बड़ी पारी नहीं खेल पाए वैसे कौनवे का रिकॉर्ड भी शमी के खिलाब उतना बहतर नहीं है लेकिन कौनवे कभी कभी बड़ी पारी खेलने की ताकत रखते हैं इस सीजन रहने का बल्ला आगोगन रहा है इस सीजन उनके बल्ले ने खुब तुफान मचाया है बड़ी बात यह है कि इस तरीके की उच्छाल वाली पिछ पर दूबे जैसा बल्ले बाज घातक साबित हो सकता है इसलिए गुजरात को दूबे से भी बचकर रहना होगा जड़ेजा बेशक चेने की तरफ से खेल नहीं हो लेकिन जड़ेजा का यह अपना होम ग्राउंड है इस मैदान पर खेल कर जड़ेजा बड़े हुए है जड़ेजा को इस मैदान के बारे में बखु भी पता है इसलिए हार्दिक को जड़ेजा से भी बचकर रहना होगा बड़ी बात यह है कि जड़ेजा ने गेन से इस सीजन बहतर प्रदसन करके दिखाया है साथी बल्ले से भी बहतर प्रदसन किया है तो हार्दिक को जड़ेजा से भी बचकर रहना होगा अब बात करते हो उस खिलारी की जिसका खौप सभी टीमों में रहा हार्दिक भी उस खिलारी के बारे में जरूर सोच रहे होंगी वो दोनी का सबसे बड़ा हतियार है नाम है मतिशा पतिराना जी हाँ आईपल 2030 में मतिशा पतिराना ने डैथ ओवर्स में सबसे बहतर गेंदबाजी की है पतिराना का डैथ ओवर्स में सबसे बहतर रहा है बड़ी बात यह है कि पिछले मैच में गुजरात को अराने में पतिराना का बड़ा योगदान था ऐसे में हार्दिक की टीम को पतिराना का कोई तोर जरूर निकालना होगा वरना ये गेंदबाज अपनी खतननाक योर्कर से गुजरात के बल्लेबाजों के डंडे निकाल देगा दोनी खुद में चाहेंगे कि इस फाइनल मैच में कुछ ऐसा कर दें जिसे दुनिया हमेशा याद रखे वैसे भी दोनी बड़े मैचों के बड़े खिला रही है ऐसे में दोनी भी हारदिक के लिए सबसे बड़ी चुनोती होंगी तो आपका दोनी के इन 6 हत्यारों को लेकर क्या कहना है और आपके हिसाब से इस फाइनल में कौन सी टीम जीत रही है कमेंट करके जरूर बताए